Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So start करते हैं Nifty and bank Nifty analysis कल के सेशन के लिए and will discuss the stocks as well. Nifty का चार्ट आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो। पिछले चार पाँच दिन से काफी अच्छी रैली हमें देखने को मिल रही है। मैंने आपको कुछ लास्ट वीडियोस में क्लियरली बताया था कि बैंक निफ्टी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, निफ्टी वीक लग रहा है, क्योंकि बैंक निफ्टी इतना रनअप किया है इसीलिए निफ्टी बैंक निफ्टी को फॉलो कर रहा है। अब अगर आप देखो निफ्टी एंड बैंक निफ्टी दोनों ही स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं और दोनों ही ब्रेकआउट लेवल के आसपास है। 12,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा निफ्टी के लिए। अगर 12,000 क्रॉस कर लेता है तो एक बड़ी शॉर्ट कवरिंग रैली हमें देखने को मिल सकती है और 12,200 एंड 12,300 तक के लेवल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। सो 12,000 के ऊपर कैसे ट्रेड करता है ये देखना बहुत जरूरी होगा निफ्टी में। पर अभी फिलहाल जिस तरीके का मोमेंटम है यहाँ से मुझे लगता है 12,000 तक के लेवल्स हमें इजीली देखने को मिल सकते हैं। सो आप 12,000 तक के टारगेट के लिए ट्रेड कर सकते हो, लेकिन 12,000 के बाद आपका थोड़ा सा व्यू कॉशियस होना चाहिए और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस होने चाहिए, क्योंकि अगर आप देखो ये ट्रिपल टॉप भी बना सकता है और फ्रेश ब्रेकआउट भी दे सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी है। तो आपको थोड़ा कॉशियस होकर ट्रेडिंग करना पड़ेगा 12,000 के ऊपर अगर निफ्टी गया तो। बैंक निफ्टी का अगर आप चार्ट देखो, यहाँ पर इसने फ्रेश ब्रेकआउट दिया था, ये रेजिस्टेंस था, लास्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, काफी अच्छी रैली हमें देखने को मिली। बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो यहाँ पर एक गैप रेजिस्टेंस है 26,300 के आसपास। सो 26,300 के आसपास अगर आता है और वहां पर अगर आपको कोई नेगेटिव सेटअप दिखता है तो आप थोड़ा शॉर्ट पोजीशंस ले सकते हो या फिर लॉन्ग अनवाइंडिंग कर सकते हो। 26,300 एक क्रूशियल लेवल होगा क्योंकि वो गैप रेजिस्टेंस लेवल है बैंक निफ्टी के लिए। वहां पर आपको अपना लॉन्ग पोजीशंस में थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना पड़ेगा। अब डिस्कस करते हैं stocks. सबसे पहला स्टॉक होगा हिंदुस्तान पेट्रोलियम। हिंदुस्तान पेट्रोलियम का स्ट्रक्चर मुझे काफी अच्छा लग रहा है बाइंग के लिए, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ से क्लीन एंड क्लियर इसने ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिया है and higher low higher high का फॉर्मेशन भी बनाते जा रहा है। तो यहाँ से मुझे लगता है 200 तक के लेवल्स इजीली देखने को मिल सकते हैं एचपीसीएल में। तो इंट्राडे के लिए काफी अच्छा बाय रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। नेक्स्ट स्टॉक होगा रिलायंस। रिलायंस का स्ट्रक्चर मुझे काफी अच्छा लग रहा है क्योंकि अगर आप देखो यहाँ पर एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न बनाया है और इसने 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लिया है। तो यहाँ से मुझे लगता है 2000 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। सो एक रिट्रेसमेंट रैली हमें देखने को मिल सकता है। सो रिलायंस काफी अच्छा बाय रहेगा। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे बाय करना है मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। लास्ट स्टॉक होगा सीएट। सीएट का स्ट्रक्चर मुझे काफी नेगेटिव लग रहा है क्योंकि अगर आप लास्ट चार पांच दिन का कैंडल देखो, ये डेली चार्ट है, ऊपर की तरफ टेल छोड़ रहा है, ऊपर की तरफ सस्टेन नहीं कर पा रहा है। 1150 एक हर्डल है जो कि ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है और 1100 का लेवल अगर टूटता है तो एक शार्प फॉल हमें देखने को मिल सकता है। सो इंट्राडे के लिए काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा सीएट। एग्जैक्टली कौन से लेवल पे सेल करना मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। सो आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See in the next video.